mau जनपद के देवारा क्षेत्र में जब सरयू नदी अपना कहर बरपाती है तो करीब दर्जनों से अधिक गांव पानी में डूब जाते हैं। ऐसे समय गांव वालों को निकलने का सहारा या प्रशासन के आने जाने या लोगों की सहायता का प्रमुख साधन होता है नाव। लेकिन उसमें जो नाव चलाने वाले लोग हैं वो एक साल बाद तक भी अपना मेहनताना नहीं पाए हैं। मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, उन्हीं से एक लोग जानेंगे जो नाविक थे, मलाह थे, उन वो एक वर्ष से परेशान है अपनी मजदूरी के लिए, लेकिन उनको मजदूरी अभी तक नहीं मिली। ऐसे समय में जब लोग कोरोना के समय में एक एक दिन की मजदूरी के लिए परेशान हैं और कोई एक महीने तक नाव चलाया हो, उसकी मजदूरी न मिल पाई हो, तो उस पर क्या गुजरती होगी, वही हम जानते हैं चाचा से। क्या नाम है चाचा?
राम आधार।
कहाँ से आबा?
आ समस्या यह बा साहब कि पर नाव चलौनी जहाँ।
हाँ।
आ लिखपाल साहब कहना है कि ना हम तो का हजीरा लगा देता नहीं पैसा आई आज तक लेना आई आई।
कितना दिन नाव चलला?
एक महीना में एक दिन कम बा।
अच्छा। का, का कहले ना का पैसा मिले?
कहना है कि पैसा मिल जाई यही में ये मार्च में ना तो मार्च वाला सब बीत गई अब अब कौन मार्च आई?
तो का कहना अब?
आयो अब का कहता ना कहना कि मिली मिली अब अब मिलत है नहीं के।
तो कितना पैसा एक दिन का कहना मिले? एक दिन कितना रुपया हो जाला?
एक दिन का, एक दिन का तो अब बताओ कि भाई नरेगा के हिसाब से दो सौ बीस रुपया का हिसाब मिलेला।
हाँ।
हाँ।
अच्छा तो उनतीस दिन का पैसा ना मिला?
ना मिलल है।
अच्छा तो अब बाढ़ आई तो नाव चली बा लोग
ना चलाओ जा कहाँ चलाओ जब पैसा नहीं मिले तो कैसे नाव चलाओ जा।
खेती करते हैं तो खेती नदी में गई और उसके बाद हम लोग किसी तरह से मजदूरी धतूरी करके जीते हैं और कोई धंधा पानी है नहीं कि हम लोग बचे या जिएँ। सरजू जी अब घर गिरावे वाला है और ओकरी बाद से नाव वाव चलवले हैं जा ओकर पैसा वैसा आज तक ले मिलल नहीं तो का कइल जाई।
कितना लगभग आपका प्रशासन ने पैसा रोक रखा है?
अब अब जितना दिन चलवले बानी जा उतना दिन के रोकले बा।
और नाव चली?
औसो नाई ना चली जले पैसा हमनी के मिली नहीं तौले हमनी के नाई केहू मलाह ना चलाई जा।
हाँ। हाँ।
हाँ जब का चलले फायदा जे लोग लइका छोड़ के कीड़ा फतिंगा के अपन बाल बच्चा छोड़ के आ दूसरा दूसरा गांव में ले जाके हमनी के नाई चलाई जा आ हमनी के एगो है तनी दाना ना मिले खाए के तब चलौले कौन फायदा।
हम्म। हम्म। घर बह गए वो बह गई मजदूरी बिना कुछ नहीं।
नहीं अब पानी आ गइल तब कहाँ मजदूरियों करे जाई लोग।
हाँ तो कैसे गुजारा होला?
अब कैसे होला एक बेरा आदमी कहीं से ले आवे ना मर्द भीख भवन मांग के तो एक बेरा खियावे ना सलई के फेंकन के दू बेरा उपास करे नी जा।
राशन कार्ड है कि ना?
राशन के कार्ड हमर रहे तो हमर कह दे ना कोटेदार की जा तू अथी करो आर लाइन करावा।
हम्म। हम्म।
आर लाइन करा देनी तो हमार तीन गो परिवार हैं जे हमार एगो लड़का हवन एगो हम हई एगो सवांग हवन बेमरिया तो आर लाइन करा देनी तो कहता ना तोहर नाव कट गई तब पाँच पाँच किलो देना वो होखेला के तनी कि पाँच पाँच किलो देना दस किलो तो होखेला साढ़े नौ किलो।
मना करता हूँ।
ऐसा है कि पिछली बार जो भी नावें चली हैं उनके लिए पैसा शासन से स्वीकृत हो चुका है, जिला स्तर पर आ भी चुका है और बहुत ही शीघ्र उनके खाते में ये पैसा ट्रांसफर कर दिया जाएगा। इसमें अब विलम्ब नहीं होगा।
घर से खा करके नाव चलाए हैं।
हाँ और उसके बावजूद पैसा नहीं मिला।
हाँ। नहीं मिला, एक पैसा नहीं मिला।
उस समय क्या कहे थे?
वो समय में कहते ना कि पैसा तुम लोग को सब मिल जाएगा, हजरा रोज चढ़ावे।
हम्म।
आ हजरा चढ़ा करके अपनी लगा ही नहीं मालूम का का घलना।
तो नौवा चलौले वाला केहू के और मिले कि तो के समय केहू के ना मिलल?
केहू का नहीं मिलल बा, कोई के नहीं मिला है। कम से कम नहीं तो पचासों नाव चली है, केहू के नहीं मिलल बा।
हम्म।
हाँ, सबका पैसा में कोई मराइल है।
हम्म।
हाँ, हमारे नहीं सब लोग का।
तो पिछले साल जो एक वर्ष पहले जो नाव चलाए थे उनको अभी तक पैसा नहीं मिला, लेकिन अब पुनः जो सरयू नदी है इसमें जलस्तर बढ़ रहा है, बाढ़ की स्थिति बन रही है। ऐसे समय में प्रशासन को पुनः इस बार नाविकों की जरूरत पड़ेगी, लेकिन नाविकों का कहना है कि अभी पिछली बकाया धनराशि हमें नहीं मिली तो इस बार हम नाव नहीं चलाएंगे। जाहिर सी बात है, कोई भी आदमी मेहनत करता है तो उसके मेहनताने का हक बनता है। ये लोग बताते हैं कि प्रशासन ने उस समय दावा किया था कि जो मनरेगा की एक दिन की मजदूरी है उसी के बराबर इनको नाव खेने का पैसा मिलेगा, लेकिन अब जाहिर सी बात है एक वर्ष बीत जाने के बाद इनको पैसा नहीं मिला है तो ये निराश हैं। और ये उस समय सहारा बनते हैं जब कोई प्रशासनिक जो संसाधन होते हैं न के बराबर होते हैं। ये गांव के जो मलाह होते हैं, इनकी जो नावें होती हैं, इसी से लोगों को किसी जो बीमार पड़ जाता है उसको अस्पताल पहुंचाते हैं। जा, जा कर के जो बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है उसमें प्रशासनिक अमले को ले जाते हैं, राहत सामग्री पहुंचाते हैं। ऐसे में जब उनको पैसा नहीं मिलता है तो कहीं ना कहीं जो प्रशासनिक जो कार्रवाइयाँ हैं, जो अधिकारी हैं, उनको इन नाविकों पर ध्यान देना पड़ेगा, तभी जाकर के अगर फिर पुनः इस बार आपदा आती है तो ये आगे बढ़ चढ़ कर के काम करेंगे, वरना प्रशासन पुनः कहीं दूसरा संसाधन का व्यवस्था करेगा या इन्हीं की सहारा लेने का प्रयास करेगा। लेकिन जब प्रशासन इनका दोबारा सहारा लेने का प्रयास करेगा, इनके तरफ आएगा, तो कहीं ना कहीं उसको एक बार पुनः सोचना पड़ेगा और इनको इनका सिफारिश करना पड़ेगा कि ये आके नाव चलाएं। लेकिन ये नाव अब तभी चलाएंगे जब इनको इनका बकाया धनराशि मिल जाएगा।